Welcome to the light of the world assembly. अगर किसी को याद है, हम लोग जॉन द बैप्टिस्ट के लाइफ पे मनन कर रहे हैं, उसी सीरीज में है। पहला मैसेज था हमारा जलता दिया। आज हम लोग यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय एक पद संख्या 19 से 28, John chapter 1 verse 19 to 28, वहां से जॉन की सीरीज का सेकंड मैसेज है और इस मैसेज का नाम है मैं एक आवाज हूं, I am a voice. मैं पढ़ता हूं यूहन्ना के पहले अध्याय के पद संख्या 19 से। यूहन्ना की गवाही यह है कि जब यहूदियों ने यरूशलेम से याजकों और लेवियों को उससे यह पूछने के लिए भेजा कि तू कौन है, तो उसने यह मान लिया और इनकार नहीं किया, परंतु मान लिया कि मैं मसीह नहीं हूं। तब उन्होंने उससे पूछा, तू फिर कौन है? क्या तू एलिय्याह है? उसने कहा, मैं नहीं हूं। क्या तू वो भविष्यवक्ता है? उसने उत्तर दिया कि नहीं। तब उन्होंने उससे पूछा, तो फिर तू कौन, ताकि हम अपने भेजने वालों को उत्तर दे? तू अपने विषय में क्या कहता है? उसने कहा, मैं जैसा यशायाह भविष्यवक्ता ने कहा, जंगल में पुकारने वाले का शब्द हूं कि प्रभु का मार्ग सीधा करो। उन्होंने उससे प्रश्न पूछा कि यदि तू मसीह नहीं और ना एलिय्याह है, ना वो भविष्यवक्ता है, तो फिर बपतिस्मा क्यों देता है? यूहन्ना ने उनको उत्तर दिया कि मैं तो जल से बपतिस्मा देता हूं, परंतु तुम्हारे बीच में एक व्यक्ति खड़ा है जिसे तुम नहीं जानते, अर्थात मेरे बाद आने वाला है, जिसकी जूती का बंद मैं खोलने के योग्य नहीं। ये बातें यरदन के बैतनिय्याह में हुई, जहां यूहन्ना बपतिस्मा देता था। मैं 29वीं पंक्ति पढ़ रहा हूं। दूसरे दिन उसने Yeshu को अपनी ओर आते देखकर कहा, देखो यह परमेश्वर का मेमना है जो जगत के पाप लिए जाता है। यह वही है जिसके विषय में मैंने कहा था कि एक पुरुष मेरे पीछे आता है जो मुझसे श्रेष्ठ है, क्योंकि वह मुझसे पहले था, और मैं तो उसे पहचानता ना था, परंतु इसलिए मैं जल से बपतिस्मा देता हुआ आया कि वह इज़राइल पर प्रकट हो जाए। और यूहन्ना ने यह गवाही दी कि मैंने आत्मा को कबूतर की नाई आकाश से उतरकर उस पर उतरते देखा और वो उस पर ठहर गया। और मैं तो उसे पहचानता नहीं था, परंतु जिसने मुझे जल से बपतिस्मा देने को भेजा है उसी ने मुझे कहा कि जिस पर यह आत्मा उतरते और ठहरते देखे वही पवित्र आत्मा का बपतिस्मा देने वाला है।
मैंने देखा और गवाही दी है कि यही परमेश्वर का पुत्र है। मैंने वर्स 34 तक पढ़ा था। मैंने देखा और मैंने गवाही दी कि यही परमेश्वर का पुत्र है। आज के मैसेज का नाम है मैं एक आवाज हूँ। आज जो हम मुख्य तौर पर मनन करना चाहते हैं कि जब हम इस जीवन को देखते हैं, इस इस जीवन से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। मैं अगर मैं जैसा विश्वास करता हूँ, हर जीवन से बहुत कुछ सीख सकते हैं, लेकिन मैं क्यों उस जीवन से सीखूं जो मुझे ऐसे जीवन जीने की प्रेरणा नहीं देता जहाँ परमेश्वर के नाम को महिमा मिल सके। मुझे तो ऐसे जीवनों से प्रेरित होना है जिन्होंने अपनी दौड़ बहुत अच्छे से दौड़ी और उनके जीवन से परमेश्वर को महिमा मिलती है। तो आज ये सवाल कर सकते हैं कि सबसे अच्छा तरीका क्या है जीने का? सच मानिए तो जीने के हजारों और लाखों तरीके हैं, बट कौन सी एक लाइफ है जहाँ पूर्ति मिलती है, संतुष्टि मिलती है, जो एक फुलफिल्ड लाइफ है। कोई आई I mean mean, कोई अपना जीवन बिता दे अमीर बनने में, अपने सपने पूरे करने में, या दुनिया की चकाचौंध में, आई मीन ऐसे हजारों लाखों एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास कि हम कैसे जीवन जी सकते हैं। तो एक विश्वासी के रूप में एक सवाल है कि मैं अपना जीवन बेस्ट वे में कैसे जीऊं। आई मीन आमतौर पर मेरी लाइफ में, मेरे माइंड में हमेशा ये मैसेज रहता है कि आई मीन ये सवाल रहता है कि मेरी एक लाइफ है, मैं इसको बेस्ट वे में कैसे जी सकता हूँ। I mean best way में परमेश्वर की सेवा में अपने आप को मैं कैसे ऑफर कर सकता हूँ, या इस इस जीवन को बेस्ट वे में मैं कैसे यूटिलाइज कर सकता हूँ कि परमेश्वर को मेरे जीवन से महिमा मिले। तो जीने के हजार तरीके हैं, बट कौन सा वो एक तरीका तरीका है जिससे मेरी लाइफ फुलफिल्ड लाइफ हो सकती है, मुझे पूर्ति मिले, मैं मैं सेटिस्फाइड हो सकता हूं कि मैंने अपनी दौड़ को अच्छे से दौड़ा। तो हम जब लोगों को देखते या जीवनों की कहानी पढ़ते हैं, उनमें से सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाली कहानी वही कहानियां होती है जिन्होंने अपने जीवन को परमेश्वर की महिमा के लिए जिया, जिन्होंने रिकॉग्नाइज किया, डिसर्न किया गॉड का पर्पस, उनकी योजना क्या है उनके जीवन के लिए, और उसके अनुसार अपने आप को दे दिया। सबसे अच्छा तरीका क्या है? तो हजार तरीके हैं अपने जीवन बर्बाद करने के, दस हजार तरीके हैं ऐसा जीने के लिए जिससे लाइफ फुलफिल्ड नहीं हो, लेकिन एक तरीका है जब हम अपने जीवन की दौड़ को जब पूरा करते हैं वो बहुत फुलफिलमेंट लाता है। क्यों? क्योंकि हमने अपने आप को परमेश्वर की उन योजनाओं के लिए दे दिया जिसको हमने अपने जीवन में डिसर्न किया। हम हम अब हम जी बहुत ढंग से सकते हैं, लेकिन वो कौन सा एक तरीका है मैं जीऊं जिससे मुझे पूर्ति महसूस हो मेरे अपने जीवन में। ये सवाल निरंतर मेरे मन में रहता है, मेरी एक लाइफ हम कैसे बेस्ट जी सकते हैं ताकि जिन परमेश्वर की योजनाओं को हम अपने जीवन में डिसर्न करते हैं उसको हम फुलफिल कर सके। और मेरा विश्वास मानिए, हम बहुत कंसर्न रहते हैं। I know even at this point हम अपना बेस्ट नहीं जी पा रहे, बट हम बहुत कंसर्न रहते हैं कि हम इस एक लाइफ को कैसे जिए और कैसे गॉड का पर्पस अपने जीवन में फुलफिल करें। कोई सुन रहा है मेरी बात को? तो आप हजार ढंग से जी सकते हैं, हजार तरीके हैं अपने जीवन को जी के, या तो उसको बर्बाद करने के, या उसको जैसे जी रहे हैं वैसे जीने के लिए। लेकिन एक सच्चे विश्वासी का जीवन कभी भी एक चांस नहीं है, वो एक एक्सीडेंट नहीं है। ये उसके, उसका जीवन गॉड का एक प्लान है। वो प्लान जिसको वो तब डिस्कवर करता है जब वो आत्मा से भरकर जीना चालू करता है। वो प्लान जिसको वो जब तब डिस्कवर करता है जब उसको आ, वो परमेश्वर को जानने लगता है। वो प्लान, वो उसकी चाहत दिन रात की, मेरा जीवन परमेश्वर को भाना चाहिए और मैं उसके इस्तेमाल में आ जाऊं। यहाँ कोई भी ऐसा नहीं होगा जो प्रभु Yeshu को व्यक्तिगत रूप में जानता और ये नहीं चाहता कि मेरा जीवन प्रभु के इस्तेमाल में आए, I mean नहीं आए। और जब हम यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की कहानी पे मनन करते, एक बात हमारे मनों में जरूर आनी चाहिए कि पौलुस की तरह यह भी सही आदमी है जो सही समय पे सही कामों के लिए पैदा हुआ और इसने अपने जीवन को पूर्ण रूप से उस योजना के अनुसार जिया जो परमेश्वर की योजना था, तो जो योजना थी। तो मैं आपको पहले बताना चाहता हूं कि हम और आप बहुत ढंग से जी सकते हैं, लेकिन एक ढंग है जो परमेश्वर का की इच्छा है हमारे जीवन के लिए। आमीन। एक आदमी अपने आप को कैसे सैंक्टिफाई करेगा, कैसे देगा जब तक उस योजना से अनजान है, और अगर वो योजना जान भी जाए वो कैसे उसमें जिएगा जब तक वो पवित्र आत्मा से भरकर ना जिए। यही यही यूहन्ना की कहानी। अब किसी से मैं पूछूं भाई तुम कौन हो, तो कोई बोलेगा मैं तो अबला नारी हूं, कोई बोलेगा मैं तो एक भटकती आत्मा हूं, कोई बोलेगा मैं एक अधूरी कहानी हूं, कोई बोलेगा मैं एक एक्सीडेंट हूं, कोई बोलेगा मैं तो एक सपना हूं, मैं एक एम्बिशन हूं, कोई बोलेगा मैं एक मीमर हूं, कोई बोलेगा मैं गरीब हूं, कोई बोलेगा मैं अमीर हूं, कोई बोलेगा मैं एक फ्रस्ट्रेशन हूं, कोई बोलेगा मैं तो गुस्सा हूं, अभी तक पूरा निकला भी नहीं हूं, कोई बोलेगा मैं एक गलती हूं। इनसे पूछा तुम कौन हो, बोला मैं निर्जन प्रदेश में पुकारने वाली आवाज हूं, प्रभु का मार्ग तैयार करो। अब हम पिछले हफ्ते हमने यूहन्ना की कहानी में देखा, ये इसका जीवन एक जलता दिया था। क्यों? ये किसकी टेस्टिमनी है? ये प्रभु Yeshu की गवाही है यूहन्ना के जीवन में, उसकी मेमोरियल सर्विस में। मतलब जब प्रभु ने बोला, लगभग उस समय तक शायद यूहन्ना मर चुका था, प्रभु कहते वो एक जलता दिया था और तुम थोड़े समय तक उसकी रोशनी में आनंदित हुए। मतलब उसकी लाइफ एक बर्निंग लैम्प थी। और हम पिछले हफ्ते हमने देखा कि कैसे एक विश्वासी का जीवन एक जलता दिया होना चाहिए, उसका उसका आनंद है वो कंज्यूम्ड हो जाए परमेश्वर की वर्शिप में। आमीन। इससे फरीसी और फरीसी आके पूछते कि तुम कौन हो, क्योंकि जब वो उस धर्म के रखवाले थे तो उनका उनको ये जानना था कि क्या ये वही मसीहा है जो आने वाला था। तो यूहन्ना याजकों के घराने से था और एक याजक ये बाय हेरिडिटी था, मतलब पैदा होके ही उस परिवार में जब पैदा हुआ, लेकिन ये अपने आप को काट लेता है मंदिर से और उन चीजों से, और वो निर्जन प्रदेश में चला जाके वो एक नबी की तरह जीवन जीने लगता है। और अब जब वो अपने आप को अकेला कर देता है, हमेशा लाइफ में जब भी हम लोग अपने आप को परमेश्वर की योजना जान के, अब मैं ये नहीं बोल रहा कि हम लोग हिमाचल चले जाए, पहाड़ों में बस जाए, मैं वो नहीं बोल रहा। मैं बोल रहा कि जब भी हम लोग अपने लाइफ में परमेश्वर की योजना डिसर्न करके, उसको परख के, उसको जान के अपने आप को परमेश्वर की योजनाओं के लिए अलग कर देते हैं, हम लोग उन सारे इन्फ्लुएंस से अपने आप को दूर कर देते हैं जो हमको गलत वे में प्रभावित कर सकते हैं, और हम अपने आप को अलग करते हैं ताकि परमेश्वर का आत्मा हम पे ऐसा प्रभाव डाल सके ताकि जिस जीवन के लिए परमेश्वर ने हमको बुलाया है, जिस योजना के लिए बुलाया, हम उसको पूरा कर सके। हम्म मैंने अकेलेपन वाले मैसेज में एक बात बताई थी, अकेले रहने से ज्यादा खतरनाक है दुनिया की भीड़ में अपने आप को अकेला महसूस करना। आप दो लोगों के साथ हो फिर भी अकेला महसूस करें। एंड एज अ बिलीवर हम लोग कभी सेटिस्फाइड नहीं रहेंगे, हम लोग का अंतर्मन कभी खुश नहीं रहेगा, हम लोग का आनंद चला जाएगा जब हम जानते हैं परमेश्वर हमारे जीवन से क्या चाहता है और हम वैसा नहीं जी रहा। आज ये भूल जाइए कि किसको क्या सेवा करनी है। एक विश्वासी के रूप में भी अगर हम वो नहीं कर रहे जो परमेश्वर चाहता है कि हम करें, तो हमारी लाइफ में हमेशा फ्रस्ट्रेशन रहेगा, ये जानते हुए कि हम उस योजना के अनुसार नहीं जी रहे जो परमेश्वर की योजना है। ये अपने आप को अलग करता है। अगर किसी को चाहिए हम परमेश्वर की योजनाओं में आगे बढ़े, अपने आप को अलग करो प्लीज। मैं इसका मतलब ये नहीं कि आप निर्जन प्रदेश में चला जाओ, इसका मतलब ये नहीं कि आप पहाड़ों में चले जाओ, बट अपने आप को अलग करना मतलब अपने आप को मौका देना ताकि परमेश्वर का आत्मा आपको प्रभावित कर सके। हमको यदि किसी माहौल से निकलना है, यदि कोई चीज मेरे जीवन को गलत रूप से प्रभावित कर रही है, तो सबसे पहले मेरे को अपने आप को उस चीज से अलग करना पड़ेगा ताकि मैं अपने जीवन में परमेश्वर की इच्छा को सीख कर सकूं, खोज सकूं और आत्मा से भरकर अंदर से परिवर्तित हो सकूं, ताकि मैं उस जीवन को जी सकूं जिसके लिए परमेश्वर ने मुझे बुलाया है। ये अपने आप को अलग कर देता है, ये निर्जन प्रदेश में जीना चालू करता है और ये अब एक नबी का रूप ले लेता है। अब इसकी जो इसका जो फेम है, इसको जो इसकी जो ख्याति है, ये दूर दूर तक फैल जाती है और ये लोगों के पास नहीं जाता बपतिस्मा देने, लोग इसके पास आते हैं बपतिस्मा लेने और गलीली से यरूशलेम तक लोग इसको जानने लगते हैं।
और इसके प्रचार और इसकी बातों से लोगों को लगता है ये वही मसीहा तो नहीं जो आने वाला था। मैं अगेन अगर आप इज़राइल की हिस्ट्री को देखें तो ये जो उनका फर्वर है, ये जो उनका जोश है, ये time to time as a nation, एक राष्ट्र के रूप में जग जाता था कि मसीहा आने वाला है। तो यूहन्ना अपने ख्याति के समय इससे लोग आके सवाल करते थे, क्या तुम मसीहा हो, क्या तुम वही मसीहा हो जिसका हम इंतजार कर रहे थे? खासकर फरीसी लोग जो अपने आप को उस धर्म का रखवाला समझते थे, तो इनका भी आके यही सवाल था, क्या तुम मसीह हो? और ये कहता है मैं वो मसीहा नहीं हूं। अभी अब ये जो मसीहा बोल रहा है, मतलब ये बोल रहा है कि मैं प्रभु परमेश्वर का वो अभिषिक्त नहीं हूं जो आने वाला है। I mean भीड़ इसके पीछे चलने के लिए तैयार थी, लेकिन ये झूठा आदमी नहीं था। ये इसने जो फेवर या जो ख्याति इसको मिल रही थी उसका फायदा नहीं उठाया। नहीं उठाता तो ये बहुत से लोगों को अपने पीछे चला सकता था, उठाता तो आ, इसके बहुत से चेले बन सकते थे, उठाता इसका और बहुत नाम हो जाता, इसको और बहुत ख्याति मिलती। लेकिन परमेश्वर के सच्चे दास की यही तो एक खूबी है कि वो जानता है कि वो मसीह में कौन है और उससे ज्यादा वो बनना नहीं चाहता। कई बार वो सक्सेस, वो ख्याति, वो प्रसिद्धि लोगों के दिमाग में घुस जाती है और वो ऐसी चीजों को क्लेम करने लगते हैं जो वो नहीं है, वो ऐसी जगह जाने लगते हैं जहां उनको नहीं जाना, वो ऐसी बातें करने लगते हैं जो उनको नहीं करनी, और वो शायद मसीह का सम्मान अपने ऊपर लेने लगते हैं। लेकिन इसने प्रभु Yeshu मसीह का सम्मान अपने ऊपर नहीं लिया, परंतु इसने सब कुछ प्रभु के चरणों में दे दिया। और यही एक मार्ग है एक, एक सच्चे सेवक का कि वो सब कुछ करने के बाद वो पूरी महिमा परमेश्वर को देता, और वो जो परमेश्वर ने उसको जो बनाया उससे ज्यादा वो अपने आप को साबित करने की कोशिश नहीं करता। प्रसिद्धि कई बार हमारे दिमाग में चली जाती है। कोई सुनना मेरी बात को? कोई लोग सोचता है जब हम वीक होते हैं हम सबसे ज्यादा ओपन होते हैं गलतियां करने के लिए। नहीं, इनफैक्ट मैं सोचता हूं कि हमको जितनी प्रेयर हम अपने टेम्पटेशन के टाइम करते हैं उतनी प्रेयर तभी भी करनी चाहिए जब हम लोग लाइफ में बहुत सक्सेसफुल होते हैं, क्योंकि उस समय हम लोग को लगता है कि हम लोग कोई गलती नहीं कर सकते। मेरे साथ तो ऐसा हुआ है। प्रभु Yeshu सिर्फ प्रार्थना तब नहीं करते थे जब जीवन में तकलीफ हो या जब डिसीजंस लेने हो। प्रभु Yeshu अपनी सबसे बड़ी जीत के बाद भी प्रार्थना करते थे। हम्म, मैंने अपने व्यक्तिगत रूप में देखा है कि जब हम लोग लाइफ में ऐसे जी रहे हैं जहां सक्सेस पे सक्सेस, हम जो कर रहे हैं वो ठीक हो रहा है, तो एक बार हम लोग भूल जाते हैं कि हम लोग इंसान हैं, और यही सबसे बड़ा ट्रैप बन जाता है कि हम सोचते हैं अब हम गिर नहीं सकते क्योंकि हम जो कुछ कर रहे हैं वो सही जा रहा है। तो कई बार हम उस समय टेम्पटेशन में गिर जाते हैं, हम अपनी गलतियों में फंस जाते हैं। क्यों? क्योंकि लगता है अब कुछ गलत हो ही नहीं सकता। I mean हम ये सोचते भी नहीं है गलती के बारे में उस समय कि कुछ गलती हो सकती है, हमारी डिसर्नमेंट गिर जाती है। पर एक एक ट्रू मिनिस्टर की जो उसका जो मार्क है वो ये है कि वो अपने जीवन को ना केवल परमेश्वर के अनुसार जीता, बट जहां ग्लोरी की बात आती है वो ग्लोरी परमेश्वर को ही देता है। और इससे पूछते क्या तुम एलिया हो? तो ये कहता है कि मैं वो एलिया नहीं हूं, क्योंकि लोग विश्वास करते हैं कि पहले एलिया आएगा फिर प्रभु आएंगे, बट ये उसी स्पिरिट में आया था। यदि हम एलिया की आ, कहानी जानते पुराने विधान में, तो एलिया वो नबी था जिसने पूरे राष्ट्र को वापस परमेश्वर की तरफ मोड़ा था। पुराने विधान के दो नबी है, मूसा और एलिया। जब शादी होती है ना, तो शादी में जो लड़की आती है, जब दुल्हन आती है और दूल्हा आता है, दोनों के साथ एक बेस्ट मैन होता है। मतलब जो दुल्हन के साथ तो होता है, दुल्हन के तो बेस्ट मैन जब आता है वो दुल्हन को दूल्हे के पास ले आके फिर वो पीछे हो जाता है। तो इनका इनका रोल बेस्ट मैन जैसे था। आई मीन मसीह को इंट्रोड्यूस करना और फिर ये घटते जाए वो बढ़ता जाए। इससे पूछा तुम एलिया हो? नहीं। तुम नबी हो? नहीं। बोले कौन हो? मैं एक आवाज हूं, मैं निर्जन प्रदेश में पुकारने वाली एक आवाज हूं, प्रभु का मार्ग तैयार करो। और जब इज़राइल में कोई ये बात बोले तो उसको समझ में आ जाना चाहिए कि जब भी कोई बड़ा आदमी, कोई राजा आता है, उससे पहले कोई अनाउंसमेंट करने आता है, उससे पहले उसका मार्ग कोई तैयार करने आता है, उसके जरूरत का सामान तैयार करने आता है, रास्ते में जो भी रुकावट होती है उसको हटाने के लिए कोई आता है, कोई जो घाटियों को बराबर करने, पहाड़ को बराबर करने, ताकि जो आने वाला है, जो मुख्य व्यक्ति आने वाला है, उसका मार्ग तैयार हो सके। इसलिए यशायाह की पुस्तक में कई सौ साल पहले यूहन्ना के विषय में ये भविष्यवाणी थी कि प्रभु का मार्ग तैयार करो, निर्जन प्रदेश में प्रभु के लिए रास्ता बनाओ, हर एक घाटी ऊंची की जाएगी, हर एक पहाड़ नीचा किया जाएगा, हर एक टेढ़ा रास्ता सीधा किया जाएगा। तो ये जानता है कि ये निर्जन प्रदेश में पुकारने वाली वो आवाज है। तुम कौन हो? मैं वो आवाज हूं। मेरे को अपनी लाइफ में गॉड का प्लान मालूम है, मेरे से पहले कोई है, मैं उसको पहचानता हूं। देखिए, अगर आपसे पहले जो था आप उसको नहीं पहचानते तो आप अपना जीवन ऐसे जिएंगे कि जैसे सब कुछ आज ही निर्धारित हुआ है। लेकिन जब हम उसको जान जाते हैं जो हमसे पहले था, देखिए उसके अंत की गवाही थी, ये वो है जो मुझसे पहले से था, ये मेरे बाद आया है लेकिन ये मेरे से पहले से था। जब हम जीवन में उसको नहीं पहचानेंगे जो हमसे पहले से था, या जैसे प्रकाशित वाक्य में लिखा है, जो था, जो है और जो आने वाला है। जब उसको नहीं जानेंगे तो हम लोग लाइफ ऐसे जिएंगे कि सब कुछ आज ही डिसाइड हुआ है, लाइफ एक चांस है, हम जैसा जी रहे हैं हम जी सकते हैं। लेकिन जब उसको जान जाते हैं जो था, जो है और जो आने वाला है, तब हम अपनी लाइफ को उसमें डिस्कवर करने लगते हैं और उसका जो प्लान है अपनी लाइफ में उसको जानने लगते हैं। हम्म, ये जो प्रसिद्धि है इसके दिमाग में नहीं चली गई, वो अपने मार्ग से भटका नहीं, अपनी Bulahat से भटका नहीं, लोगों की एक्सपेक्टेशन उसको दबाई नहीं। आई मीन दूसरे जो सोचते हैं उससे उसको कोई फर्क नहीं था, इसको मालूम था ये कौन है। तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो, वो मेरे बारे में क्या सोचता है, it does not matter. I mean अगर आप वो व्यक्ति हैं जिसको बहुत फर्क पड़ता है लोग क्या सोचते हैं, तो आप ये जानना बंद कर दीजिए लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। हम्म, ये अच्छा तरीका नहीं है। आई मीन हम लोग कई बार ऐसे करते हैं ना कि हमको मालूम है कोई व्यक्ति है जो हमारे लिए गलत सोचता है और बार बार हमको ये जानना है कि तुम सोचते क्या हो मेरे बारे में, और फिर हम वही सुनते हैं जो हमको नहीं सुनना है और फिर हम दुखी हो जाते हैं। मीन सो अगर आप, आपको लोगों के एक्सपेक्टेशंस या लोगों, लोग क्या सोचते हैं, क्योंकि जब हम बार बार लोगों के विचार अपने लिए सुनने लगेंगे, हम कहीं ना कहीं कोशिश करेंगे अपने आप को उनके अनुसार ढालने के लिए। आप मेरे बारे में क्या सोचते हैं? अच्छा तो नहीं सोचते होंगे, जब तुमको मालूम है फिर क्यों पूछ रहे हो? वो निर्धारित था, उसका जीवन निर्धारित था, उसके लिए भविष्यवाणी थी। देखो, भविष्यवाणी तुमसे पहले आती है, क्योंकि परमेश्वर अंत को शुरुआत से जानता है, वो चीजें पहले से डिक्लेयर कर देता है। इस व्यक्ति को मालूम था ये वॉइस है, इसका जीवन निर्धारित था, एक वॉइस था, ये अलग कर देता है कि एक वॉइस बन जाए, ये वो वॉइस बन के जीता है। जब लोग इससे आके सवाल पूछते हैं, कंफ्यूज नहीं होता ये कौन हो, मैं एक निर्जन प्रदेश में पुकारने वाली आवाज हूं। और ये कहकर उसने अपने जीवन में वो भविष्यवाणी पूरी की, वो योजना पूरी की जो परमेश्वर की इसके लिए क्या योजना थी। मैं वो हूं जो परमेश्वर कहते मैं हूं। दुनिया क्या कहती है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आई मीन मैं तो ये देखा हूं कि जितना भी कर लो सबको खुश नहीं कर सकते। क्या आप कर सकते हैं सबको खुश? बिल्कुल नहीं। क्या आप करना चाहते हैं सबको खुश? बिल्कुल नहीं। तो क्या मैं सबको दुखी कर दूं? बिल्कुल नहीं। परंतु मैं वो हूं जो परमेश्वर कहता है मैं हूं। आमीन। उससे कुछ ज्यादा नहीं, उससे कुछ कम नहीं। अगर कोई, अगर परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं उसका बेटा हूं तो मैं उसका बेटा हूं, ना मैं उससे कम हूं ना मैं उससे ज्यादा हूं। अगर परमेश्वर का वचन कहता है कि वो मुझसे प्रेम करता है, मेरे लिए अच्छी योजना रखता है, so that is the truth of my life. आमीन। अगर परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं एक संत हूं तो मैं संत होने के लिए ही बुलाया गया हूं। अब परमेश्वर यदि मुझे पवित्र देखता है या परमेश्वर ने मुझे धर्मी ठहराया है तो मुझ पे आरोप कौन लगा सकता है? मैं वो हूं जो परमेश्वर कहता है मैं हूं। आमीन। सो लाइफ जीने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है?
जो परमेश्वर मेरे जीवन के लिए बोल रहा है, जो परमेश्वर ने मेरे जीवन के लिए योजना रखी है, मैं अपना जीवन उस उस योजना के अनुसार जीऊं। ये करने में ही मैं सेटिस्फाइड हूं, ये करने में ही मेरे लाइफ फुलफिल्ड है, ऐसा जीने में ही मेरे लिए जीवन का पुरस्कार है, ऐसा जीने में ही मैं जॉयफुल रहूंगा, क्योंकि मैं अगर परमेश्वर का बेटा हूं तो उसकी आज्ञा पालन में ही मुझे आनंद आएगा। हम जी जैसे भी सकते हैं, आप गलती करते हैं, मैं आपसे ज्यादा हो सकता करता हूं, लेकिन मैं सेटिस्फाइड नहीं हूं गलती करके, मैं खुश नहीं हूं गलती करके, क्योंकि मैं उसका बेटा हूं और मेरा जॉय है परमेश्वर की योजनाओं में, मेरा जॉय है गॉड की जो विल है उसको उसके अनुसार अपने जीवन में जीना। आमीन। मैं वो हूं जो परमेश्वर कहता है। I mean, लोग क्या कहते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लोगों के पास, I mean, आप जितना भी अच्छा जी लीजिए, आप जितना भी अच्छा करने के लिए कोशिश करिए, कोई ना कोई आपसे ऑफेंडेड हो ही जाएगा, कोई ना कोई आपको कुछ ना कुछ कहता ही रहेगा। लेकिन जो व्यक्ति जानता है वो कौन है और जिसने अपना जीवन दे दिया उस योजना के अनुसार जीने के लिए, तो ये अपने आप को अलग करता है, ये उस योजना में जीता है। लोगों की इसकी प्रसिद्धि, लोगों का प्रेशर इसको चेंज नहीं करता है, ये प्रभु Yeshu से महिमा नहीं लेता है, ये पूरी महिमा उसको देता है। मैं निर्जन प्रदेश पे पुकारने वाली आवाज हूं, मेरे को और कोई टाइटल नहीं चाहिए। मैं जो हूं मैं उसमें सेटिस्फाइड हूं, क्योंकि परमेश्वर ने मुझे वो बनने के लिए बुलाया है। हम्म, क्या तुम मसीह हो? नहीं, मैं एक आवाज हूं। फिर वो कहते हैं कि जब उसकी शिक्षा के बारे में बात करते हैं, बोले वो आ रहा है जिसके हाथ में वो आ रहा है जो कटाई करने आ रहा है, जो गेहूं को जंगली गेहूं से अलग करने आ रहा है। जब वो उसकी पास बपतिस्मा के लिए आते थे तो कहता है कि मेरे बाद जो आने वाला है वो मुझसे महान है, मैं तो तुमको पानी से बपतिस्मा देता हूं, लेकिन जो मेरे बाद आने वाला है वो तुमको पवित्र आत्मा और आग से बपतिस्मा देगा। ये आदमी प्रभु Yeshu इसके लिए कहते हैं कि औरतों से, मतलब औरत से पैदा हुआ, मतलब पृथ्वी में जो पैदा हुआ उसमें सबसे महान आदमी है यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला। मतलब प्रभु बोल रहे हैं कि पृथ्वी में जन्म लेने वाला, परमेश्वर के राज्य में नहीं, औरत से जन्म लेने वाला, परमेश्वर की आत्मा ने नहीं, क्योंकि ये परमेश्वर के राज्य में सबसे छोटा है, लेकिन जो औरत से जन्म लिया उसमें सबसे महान है यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला। लेकिन उसके बावजूद वो आदमी अपनी लिमिटेशन जानता है। उसको मालूम मैं जितना भी महान हूं, जब एक आदमी को रेस्ट चाहिए उसको उसी के पास जाना पड़ेगा जो बोझ से दबे हुए लोगों को रेस्ट देता है। वो आदमी अपनी लिमिटेशन जानता था और उसकी गवाही क्या, ये मुझसे पहले था, वह मुझसे, क्या आप उसको जानते हैं जो आपसे पहले था? क्या आप उसको जानते हैं जो आपसे बड़ा है? क्या आप उसको जानते हैं जो महान है, जो आ, जिसको सारी आराधना मिलनी चाहिए?
I mean यूहन्ना की गवाही थी, ना केवल उसको मालूम था कि जो बोझ से दबे हुए हैं उनको कहां जाना है, सैल्वेशन किस व्यक्ति में है, मुझसे महान कौन है, उसको ये भी मालूम था मुझसे पहले कौन आया है। और वो प्रभु के बलिदान को जानता कि देखो ये रहा परमेश्वर का निष्पाप मेमना जो जगत के पाप लिए जाता है। सी इंट्रोडक्शन, क्या पावरफुल इंट्रोडक्शन है। जॉन जीसस से मिल रहा है, I mean, दोनों कजन्स थे, ओके, बट अब जो जॉन जीसस को जानता है वो बाय रेवलेशन जानता है। वचन क्या कहता है, वो क्या कहता है? ये देखो परमेश्वर का निष्पाप मेमना जो जगत के पाप लिए जाता है। हम्म, ये देखो वो जो मेरे बाद आने वाला है, ये आग और आत्मा से, पवित्र आत्मा से बपतिस्मा देता है, मैं तो तुमको पानी का देता हूं। और अंत में चौंतीसवीं पंक्ति जब पढ़ते हैं, चौंतीसवीं पंक्ति में हमने क्या पढ़ा? और मैंने देखा और गवाही दी है कि यही परमेश्वर का पुत्र है। मैंने अपना रोल फुलफिल किया। मेरा रोल था जगत को इंट्रोड्यूस कराना उससे जो मेरे बाद आ रहा है लेकिन मेरे से पहले से है। ये मेरी लाइफ का पर्पस था कि मुझे एक वॉइस बना के भेजा गया। और मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप अपने जीवन में पूर्ति और संतुष्टि चाहते हैं तो फिर परमेश्वर के बच्चों के रूप में आपको कहीं वो आनंद नहीं आएगा जब तक आप गॉड के प्लान के अनुसार अपनी लाइफ में नहीं जिएंगे। तो हम्म, कुछ बातें हम लोग यूहन्ना के जीवन से देख सकते हैं। पहली बात, वो लोगों के एक्सपेक्टेशंस में नहीं जिया। उसने किसी को मौका नहीं दिया कि अपने अपनी चॉइस, अपनी इच्छा उस पर हावी की जा सके, परंतु उसने परमेश्वर की योजनाओं को अपने जीवन में पूरी किया। आमेन। दुनिया क्या सोचती इससे फर्क नहीं पड़ता। हम्म। आप बोले आप जो सिखा रहे हैं वो सब आज के दिन में ज्यादा मायने नहीं रखता। आप हमको बताइए अमीर बनने के सौ तरीके, हम कितना बोए कि हम काट सके और हम भी कैसे बहुत महान बन सके। बैठ जाओ, बैठ जाओ। I mean worship के समय ये गाना बहुत आसान है, मेरा जीवन मेरा नहीं, ये तुझको अर्पण है। और फिर लाइफ अपनी चाहतों और एक्सपेक्टेशन में जीना एक अलग बात हो जाती है। सबसे पहली बात, इसने लोगों की जो इससे अपेक्षाएं थी उसके बाहर में वो जीवन नहीं जिया जो उसको नहीं जीना था। हम लोग बहुत से लोग हैं जो प्रेशर में वो जी रहे हैं, वो जीवन जी रहे जो उनको नहीं जीना चाहिए, वहां जा रहे हैं जहां उनको नहीं जाना चाहिए। बहुत प्रेशर है, लोगों के एक्सपेक्टेशन है, दुनिया का भार है, पर इस व्यक्ति ने लोगों के एक्सपेक्टेशन में अपने आप को नहीं दिया, उसके अनुसार अपने आप को नहीं दिया।
दूसरी बात हम देखेंगे कि इसने अपना जीवन परमेश्वर की आत्मा से, पवित्र आत्मा से भर कर जिया ताकि ये अपने जीवन में परमेश्वर की Bulahat को पूरा कर सके। पवित्र आत्मा ही है जो हमारे दिल में वो बोझ लाता है। पवित्र आत्मा ही है जो हमारे मनों में कन्विक्शंस लाता है कि परमेश्वर हमसे क्या चाहते हैं। और कई बार ना आकाश से कोई आग गिरती है, ना कोई स्वप्न आता है, ना कोई दर्शन मिलता है, ना कोई प्रोफेसी होती है। कई बार जब हम आत्मा से भर कर जीते, वो अंदर के कन्विक्शंस होते हैं, डीप कन्विक्शंस। परमेश्वर ये चाहता है मेरे जीवन से, क्योंकि पवित्र आत्मा ही अपनी भरपूरी में जब वो आता है हमको प्रभु Yeshu की सारी बातें स्मरण दिलाता है। प्रोफेसी क्या है? प्रभु Yeshu की गवाही हमारे लिए। वो प्रभु Yeshu की शिक्षाओं को हमको समझाता है, वो हमारे दिलों में बोझ लाता है कि हम किस दिशा में जाए। हम लोग यूहन्ना की लाइफ से देख सकते हैं, लोगों का तो एक्सपेक्टेशन के अनुसार उसने नहीं जिया, परंतु वो अपने जीवन आत्मा से भर कर जीता ताकि परमेश्वर की योजनाओं को अपने जीवन में पूरा कर सके। आमीन। तीसरी बात हम देखेंगे कि वो अपनी लाइफ को एक मिशन की तरह जीता है और उसको फुलफिल करता है। उसने परमेश्वर, आई मीन, ना वो अमीर बनने के लिए जिया, ना वो प्रसिद्ध बनने के लिए जिया, ना उसको कोई जान जाए इसलिए जिया, वो एक जलता दिया था। आमीन। उसका काम था परमेश्वर की सेवा में वो कंज्यूम्ड हो जाए। मैंने ऐसे लोगों को हम लोग देख के सल्यूट कर सकते हैं, ऐसी लाइफ से इंस्पायर्ड हो सकते हैं, ऐसी लाइफ को देख के अचंभित हो सकते हैं, ऐसी लाइफ को देख के परमेश्वर को धन्यवाद दे सकते हैं। I mean, कितनी बार है मैं कितने प्रभु के दासों के लिए प्रभु परमेश्वर को धन्यवाद देता हूं। पहले मैं जब उनके बारे में सोचता हूं मैं सल्यूट करता हूं, फिर मैं अकेले बैठ के भी ऐसे मैं सल्यूट करता हूं, फिर मैं प्रेयर करके परमेश्वर को धन्यवाद। मैंने कितनी बार पॉल की लाइफ के लिए परमेश्वर को धन्यवाद दिया, थैंक यू जीसस, मेरे को एक पापी का एग्जाम्पल देने के लिए कि कैसे कोई सैंक्टिफाइड हो सकता है अगर आपकी योजनाओं के लिए अपने आप को अलग कर दे। तो इस व्यक्ति ने अपना जीवन एज अ, आई मीन, उसकी लाइफ का जो मिशन था उसको फुलफिल किया, और वो उसका मिशन नहीं था। परमेश्वर ने, वचन कहता है परमेश्वर ने जिसने हमको अपनी इच्छा के अनुसार बुलाया है, कि परमेश्वर की योजनाओं को पूरा करता है। मैं, मैं एक सपना हूं, मैं एक एम्बिशन हूं, नहीं, मैं एक आवाज हूं, एक विश्वासी एक दिया है, उसका आनंद है जलने में। आमीन। चौथी बात देखेंगे कि उसने परमेश्वर की योजनाओं को या परमेश्वर की Bulahat का जवाब दिया और उसकी लाइफ में क्लियर डायरेक्शन था। वो अपने कोर्स में बना रहा, वो अपने मार्ग से भटका नहीं। उसको मालूम था वो परमेश्वर में कौन है, उसको मालूम था उसकी Bulahat क्या है, उसको मालूम था उसको किस लिए बुलाया गया, उसको मालूम था उसको किसका मार्ग तैयार करना है, और वो उस प्लान से भटका नहीं। उसने कोई भी चीज को अपने ऊपर हावी होने नहीं दिया कि उसका मन मसीह से भटक जाए।
उसके जीवन की एक ही मुद्दा था कि परमेश्वर की योजनाओं का आज्ञा पालन करे। आमीन। सुनाओ, अब अभी तक हम लोग आज का जो मुख्य बात है उसको समझ गए, बट लाइफ में ये सब अफेक्ट का बात है। अब हम लोग यूहन्ना की लाइफ में देखेंगे, आई मीन ये कजन्स थे, आ, दोनों पैदा हुए गॉड के मिरेकुलस इंटरवेंशन से। Yeshu तो एक कुंवारी से जन्म लिए, लेकिन यूहन्ना के पैदा होने से पहले भी भविष्यवाणी आती है, आ, और उसकी माँ भी जब उसको जन्म देती है, ये आत्मा से भर के अपना जीवन जीता। बट ये हम लोग देख सकते हैं उस दिन जब बपतिस्मा देते समय जब ये प्रभु Yeshu को देखता है तो ये इन अ सेंस उसकी लाइफ का भी टर्निंग पॉइंट था। इससे पहले वो पाप के पश्चाताप का प्रचार कर रहा था, अब इसकी सारी गवाही है प्रभु Yeshu और उसकी महिमा। वो कहता मैं ज्योति नहीं हूं, मैं ज्योति की गवाही देने आया हूं। आमीन। मैं चाहता हूं वो सीन आपके सामने आए कि जब भीड़ के बीच में से प्रभु परमेश्वर उसको बोलते हैं, जिसके ऊपर कपोत उतरेगा वही है वो व्यक्ति, और ये उसको देखता है। I mean, इसके, इसका मैसेज भी चेंज हो जाता है। वो पश्चाताप और कन्फेशन के मैसेज से वो चेंज होके प्रभु Yeshu की महिमा उस, उस व्यक-, उस व्यक्ति का गुणगान हो जाता है। आमीन। प्रभु Yeshu की रेवलेशन किसी के लाइफ में ये इफेक्ट ला सकती है कि उसका मैसेज चेंज हो जाए और उसकी लाइफ को ऑब्जेक्टिव बन जाए, पर्सन और and glory of Lord Jesus Christ. क्या हम लोग ऐसा एज, एज गॉड्स पीपल, परमेश्वर के बच्चों के रूप में आज अपने मन में इस बात को निर्धारित कर सकते हैं कि भाई जीने के सौ तरीके हैं, लेकिन आज मुझे मन बनाना है कि मैं उस तरीके से जीना चाहता हूं जो परमेश्वर की इच्छा है मेरे जीवन के लिए, जो गॉड का प्लान है मेरी लाइफ के लिए, कि मेरे को अपना ये एक जीवन गॉड परमेश्वर की इच्छा के अनुसार जीना। और इसके लिए हमको कोई ग्रेट प्रोफेसी नहीं चाहिए, इसके लिए कोई, अ, हमको कोई स्पेशल प्रोफेसी नहीं चाहिए। इसके लिए हमारे पास परमेश्वर का वचन है कि हम अपने जीवन को वैसे ढाल दें जैसे परमेश्वर की योजना हमारे जीवन के लिए। हम एक्सेप्ट करें, हम परमेश्वर के लोग हैं, हम उसको जान जाए जो हमसे पहले था और जो हमारे बाद भी रहेगा। आमीन। तो जब वो रेवलेशन हमको मिलेगी, हमारा भी मैसेज चेंज हो जाएगा और वो मैसेज प्रभु Yeshu के बारे में हो जाएगा। वो एक जलता दिया था। आमीन। वो परमेश्वर के आत्मा से भरा था, उसको मालूम था वो कौन है। मैं एक आवाज हूं और वो आवाज बन के जीता है। आपसे सवाल, आप कैसे जीना चाहते हैं?
आप अपना जीवन कैसे जीना चाहते हैं? क्या आप अपनी लाइफ में फुलफिल्ड फील करना चाहते हैं? क्या आप अपना जीवन पूर्ण रूप से परमेश्वर जो आपके जीवन से चाहता है वैसे जीना चाहते हैं? क्या आप परमेश्वर की योजना अपने जीवन में पूरा करना चाहते हैं? तो आज हम लोग यूहन्ना के जीवन से सीख सकते हैं। दुनिया का प्रेशर नहीं, लोगों की एक्सपेक्टेशन नहीं, उसकी प्रसिद्धि नहीं, कौन उसके बारे में क्या बोलता है ये नहीं, परमेश्वर की योजना उसकी लाइफ का प्लान था। आमीन। उसने अपने आप को अलग किया और एंड तक वो भटका नहीं उस मार्ग से जिसके लिए परमेश्वर ने उसको जीवन दिया था। आमीन। आमीन। ये अद्भुत बात है कि जब हम लोग रियलाइज कर ले ये गॉड का प्लान है मेरी लाइफ के लिए और अपने आप को दे दे ताकि हम उस प्लान के अनुसार जी सके। क्या हम लोग भी मांग सकते प्रभु मैं भी एक आवाज बनूं जो तेरा मार्ग तैयार करे। प्रभु मेरी मदद करिए मैं पवित्र आत्मा से भर के अपना जीवन जी सकूं ताकि मेरी लाइफ से आपको ग्लोरी मिल सके। प्रभु जीने के सौ तरीके प्रभु, लेकिन मुझे वो एक जीवन चाहिए लॉर्ड जो तूने मेरे लिए चुना है लॉर्ड। जैसे तूने मुझे बुलाया है मैं वैसे जीना चाहता हूं। कोई है जिसको आज हो सकता है बोलना पड़े प्रभु मेरी मदद करिए कि मैं हर एक डिस्ट्रैक्शन से अलग होके अपने आप को सैंक्टिफाई कर सकूं ताकि तेरी आत्मा से भर के उस जीवन को जी सकूं जो तूने मुझे जीने के लिए बुलाया। प्रभु मुझे भी जलता दिया बना दीजिए, मेरी लाइफ कंज्यूम हो जाए आपकी वर्शिप में, आपकी सर्विस में। प्रभु मुझे आपको अपने जीवन से महिमा देनी है लॉर्ड। अपने सन को, पिता अपने सन को रिवील कर, अपने बेटे को रिवील करिए लॉर्ड, ताकि मेरी भी लाइफ का मैसेज चेंज हो जाए और वो मैसेज Yeshu के व्यक्ति और Yeshu जो महिमा से भरा है वो उसका मैसेज बन जाए लॉर्ड। मेरे लाइफ का ऑब्जेक्टिव बन जाए तुझे महिमा देना। हम्म, आप कैसे जीना चाहते हैं? क्या के टाइम हम लोग seriously as a church prayer कर सकते हैं? थैंक यू फादर गॉड, धन्यवाद परमेश्वर। थैंक यू फादर गॉड, धन्यवाद जीवित परमेश्वर, तेरे जैसा कोई नहीं प्रभु। तू महान है, तू अल्फा ओमेगा है लॉर्ड। सही में लॉर्ड तू वो है जो था और जो है और जो आने वाला है। हम धन्यवाद देते प्रभु आज के दिन के लिए प्रभु, और दुआ करते लॉर्ड हम सब जितने लोग ये मैसेज सुन रहे लॉर्ड, हम सबके जीवन को तेरे ये शब्द प्रभावित करे लॉर्ड। क्या आज हम लोग सब उस जीवन को, यूहन्ना के जीवन को देख सकते हैं लॉर्ड, हम और धन्यवाद दे सकते हैं लॉर्ड की सही में उसने अपने आप को अलग कर दिया वो रेगिस्तानों में जिया, वो एक आवाज बन गया। उसने अपना जीवन उस योजना के अनुसार जिया जो तेरी योजना उसके जीवन के लिए थी। लॉर्ड हमारी मदद करिए प्रभु, हमारी मदद करिए ताकि हम भी उस योजना के अनुसार जी सके जो तेरी योजना है मेरे जीवन के लिए लॉर्ड, ताकि हम भी कह सके मेरा जीवन मेरा नहीं, ये तुझको अर्पण है, मैं अपने आप को देता हूं परमेश्वर तेरी योजनाओं के अनुसार। लॉर्ड हेल्प मी लॉर्ड, मेरी मदद करिए ताकि मैं आपकी इच्छा के अनुसार अपने आप को दे सकूं। प्रभु मुझे अपने पवित्र आत्मा से भरिए, तेरे आत्मा के गहरे काम मेरे जीवन में होने पाए लॉर्ड। मेरी मदद करिए, मैं अपने आप को सैंक्टिफाई करता हूं लॉर्ड, अपने आत्मा से भरिए मुझे Lord. Thank you Father God. प्रभु दुआ करते जितने लोग आज पवित्र आत्मा की आवाज सुन रहे, जितने लोग आज अपने दिल में वो खटखटाहट सुन रहे लॉर्ड, जितने लोग आज कन्विक्टेड हुए हैं कि मैं मुझे उसके लिए जीना है, मुझे उसकी योजना के अनुसार जीना है, मुझे अपने जीवन को उसमें जानना है, मैं जिस त-, जिस तरीके से जी रहा हूं, जिस दिशा में जा रहा हूं वो सही नहीं है लॉर्ड, मुझे आपकी दिशा चाहिए, मुझे मैं फुलफिल फील नहीं कर रहा लॉर्ड। आज जितने लोग फ्रस्ट्रेटेड हैं, जितने लोग सेटिस्फाइड फील नहीं कर रहे, जितने लोगों ने अपना आनंद खो दिया है लॉर्ड, जितने लोगों ने संतुष्टि और पूर्ति महसूस जो नहीं कर रहे लॉर्ड, दुआ करते लॉर्ड आज आपका पवित्र आत्मा मदद करे लोगों को उस स्थान, उस स्थान तक लेके आने जहां उनको मन में ये बात समझ में आ जाए कि जीवन में पूर्ति नहीं मिलेगी जब तक तेरी योजनाओं के अनुसार नहीं जियो लॉर्ड। मदद करिए लॉर्ड ताकि हम अपने आप को तेरी योजना के अनुसार दे सके Lord. Thank you Father God, thank you Father God. धन्यवाद देता हूँ लॉर्ड एक एक के लिए आपके पवित्र लहू से ढकता हूँ, दुआ करता हूँ लॉर्ड जो वचन हमने सुना लॉर्ड हमसे छीना नहीं जाए लॉर्ड। धन्यवाद देता हूँ कि आपने अनंत काल से हमें से हर एक को चुना है लॉर्ड, अपने प्रेम में चुना है लॉर्ड, अपनी योजना के अनुसार चुना, हमारे जीने से पहले हमारे सारे दिन तेरे किताब में लिखे हुए। धन्यवाद देता हूँ तेरे पवित्र आत्मा के लिए हमारी मदद करिए लॉर्ड, हम तेरे आत्मा से भर कर जी सके ताकि तेरी योजनाओं को अपने जीवन में हम पूरा कर सके लॉर्ड। ये हमारे लिए आनंद का विषय है लॉर्ड, जब हम तेरे लिए जिए तुझे महिमा दे तो लॉर्ड। हजार तरीके लॉर्ड जीने के लिए, वो एक तरीका जो आज हमने जाना है लॉर्ड, हमें उस तरीके से जीना है लॉर्ड, हमें आपको महिमा देनी है लॉर्ड और आपकी योजना पूरी करनी है। Thank you father God. इस दुआ को Yeshu के नाम से मांगते और सब बोलेंगे आमेन। हेलो फ्रेंड्स, क्या आप अपने जीवन में उत्सुक हैं विश्वास के अगले स्तर में जाने के लिए? क्या आप वही विश्वासी हैं जो भूखा और प्यासा है कि परमेश्वर की सिद्ध इच्छा को जाने, उसको पूरा करे? हर जीवन के साथ एक भाग्य है, हर विश्वासी की इच्छा है कि वो अपने भाग्य को पूरा करे। क्या आप वो विश्वासी हैं जो मन में भूखे हैं कि मुझे परमेश्वर की सेवा करनी है और आपके पास कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला जो आपको सिखाए, तैयार करे, जो आपको शिक्षा दे और आपको वो बातें बताए जो आपका जानना जरूरी है? इन्हीं सारी कारणों से मैंने एक कोर्स तैयार किया जिसका नाम है school of faith. School of faith एक ऐसा स्थान है जहां विश्वासियों को प्रशिक्षण दिया जाता है, उन्हें तैयार किया जाता है परमेश्वर की सेवा करने के लिए। जो विश्वासी इस कोर्स से जुड़े हैं उनके बंधन टूटते हैं, उनके लाइफ में ब्रेक थ्रूज आते हैं, उनके सोचने समझने का तरीका बदलता है, वो अभिषिक्त शिक्षाएं पाके वो वचन में दृढ़ हो जाते हैं, वो परमेश्वर के वचन का प्रचार सीखते हैं, वो वरदानों से लैस होकर सेवकाई में उनके कदम आगे बढ़ते हैं। याद रखिए, अगर आपकी चाहत है कि मेरा जीवन फलदायक हो और मैं एक प्रभावशाली सेवा कर सकूं, तो कभी भी जो समय तैयारी में इन्वेस्ट किया जाता है ये नष्ट समय नहीं है। हमने सेवा को विशेष लोगों तक नियमित करके Yeshu के कई अंगों को बिल्कुल बेजान कर दिया है। कितनी उमंग है Yeshu की कि शरीर का हर एक अंग काम करे और उसकी पूरी देह महिमा से भर जाए। हम एक ऐसे समय की तरफ बढ़ रहे हैं जहां पूरी पृथ्वी पर परमेश्वर की अद्भुत महिमा प्रकट होने वाली है और परमेश्वर चाहते हैं एक ऐसी सेना, एक ऐसी पीढ़ी, एक ऐसे विश्वासियों को तैयार करना जो पूर्ण रूप से परमेश्वर के प्रेम और उसकी आग से भरे और तैयार हैं इस पूरी पृथ्वी में परमेश्वर की महिमा को प्रकट करने के लिए, उसके राज्य को लाने के लिए। ऐसे ही लोग जो भूखे हैं, जो प्यासे हैं, जिनको बढ़ावा नहीं मिला, आप ही के जैसे लोगों के लिए इस कोर्स को तैयार किया गया। अगर आप इस कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर लिखे इस नंबर पर हमें कॉल करिए या व्हाट्सएप करिए और हम आपको सारी डिटेल्स देंगे इस कोर्स के लिए। अगर इरादा एक प्रभावशाली और फलदायक सेवा का है जो जीवन भर चले, तो कभी भी तैयारी का समय नष्ट समय नहीं होता। प्रभु आपको आशीष।